तो स्वागत है आपका मेरी Ladakh सीरीज में, जिसका नाम है खुशी। हंसो, जियो, मुस्कुराओ, क्या पता कल हो ना हो। हाय माय Moonlights, पैकिंग मेरी स्टार्ट हो गई है और ये कहाँ के लिए पैकिंग हो रही है मैं बाद में रिवील करूंगी। ये है मेरा एयरपोर्ट लुक, तो मिलती हूँ आपको डायरेक्टली वहां पे। गाइस मॉर्निंग फ्लाइट का दुख तो आप समझ ही सकते हैं। तीन बजे की उठी हूँ और साढ़े चार बजे घर से निकल चुकी हूँ। फाइनली फिर मैंने अपने लगेज सबमिट किए यहाँ पे पहुंच के और बोर्डिंग पास मेरे हाथ में आ गया है। अब हम सीधा चलेंगे बादलों में। यार टूरिस्ट के लिए ना मोस्ट पॉपुलर प्लेस है Leh Ladakh. हर कोई एक बार इस जगह जरूर जाना चाहता है। मीन्स सबकी विश लिस्ट में इस प्लेस का नाम जरूर होता है। मेरी भी विश लिस्ट में Leh Ladakh का नाम काफी सालों से था और फाइनली मैं भी वहां जा रही हूँ। मैं फर्स्ट टाइम विजिट कर रही हूँ। ये जो ट्रिप है यार मेरे दिल के बहुत करीब रहेगा क्योंकि मैं पंद्रह साल बाद अपने फ्रेंड से मिल रही हूँ, वो भी स्कूल फ्रेंड से। आप सब जानते ही हैं यार स्कूल फ्रेंड्स का हमारी लाइफ में क्या पार्ट होता है, मतलब वो कितने इंपॉर्टेंट होते हैं। तो हम मैं Leh Ladakh के एयरपोर्ट पे पहुंच चुकी हूँ। यहाँ से ही आपको टैक्सी मिल जाती है, बिल्कुल सामने ही टैक्सी का बूथ बना हुआ है बहुत बड़ा सा, और ये मैंने अपनी टैक्सी ले ली है। तो अब थोड़ा बात करते हैं कि Leh फेमस किन चीजों के लिए है। Leh फेमस है गाइज अपने बर्फ से ढके हुए माउंटेन्स के लिए, बुद्धिस्ट मॉनेस्ट्री के लिए, हाई एल्टीट्यूड पासेस के लिए, मार्केट के लिए, बाइक राइड के लिए। Leh Ladakh से रिलेटेड मैं जितना आप लोगों के साथ डिस्कस कर सकती हूँ मैं सब कुछ कवर अप करूंगी, कोशिश करूंगी कोई चीज ऐसी रह ना जाए। और ये है मेरा hotel, that is Ladakh residency. Guys five star के होटल में भी आपको इतनी अच्छी सर्विसेज नहीं मिल सकती जितनी मुझे इस होटल ने दी है। तो इसके भी फाइव स्टार मैं I think इस होटल को देना चाहूंगी। मतलब I just love that place, the vibe, the services, the staff, everything is top notch and the view also. Guys मैं ना five nights and six days Ladakh में रुकी हूँ, तो मैं हर दिन का व्लॉग आप लोगों से शेयर करूंगी।
mattress तो यार बड़े मोटे मोटे हैं, हमारे जैसे हैं और नीचे वाले।
हम I think साढ़े आठ या नौ बजे करीब होटल पहुंच गए थे मॉर्निंग में और हमारा ब्रेकफास्ट भी इंक्लूडेड था, तो अभी हम लोग करने जाएंगे। उससे पहले जल्दी से मैं आपको एक छोटा सा रूम टूर दे देती हूँ यहाँ पे इस होटल का। गाइस पहले बात तो वो जो बेड है ना वो बहुत ही कंफी, कोजी, मतलब मुझे मेरे घर की याद नहीं आने दी यार इसने ना। और यहाँ पे ना एक बालकनी भी है बहुत अच्छी, गुपचुप गुपचुप वाली, वो मैं आप लोगों को दिखाऊँगी। सबसे बेस्ट पार्ट मुझे यहाँ का शीशा लगा, ऐसा शीशा मुझे अपने घर के लिए भी चाहिए। मैंने सागर को बोल दिया था आते ही, यही एक्चुअली मैंने ना ये पहले भी पिंटरेस्ट से उठा के रखा हुआ है इसकी फ़ोटो और फाइव स्टार में भी मुझे लगता है यार ऐसी सर्विसेज़ नहीं मिलती हैं जो हमें इस होटल के अंदर मिली हैं। क्या चीज़ हमें प्रोवाइड उन्होंने नहीं की। ड्रायर था यहाँ पे हैंड वॉश अलग था, बॉडी लोशन अलग था और ये भी नहीं क्वांटिटी कोई छोटी-छोटी वाली, हर चीज़ की क्वांटिटी फुल साइज़ में थी एंड मिरर भी दो टाइप के थे। और यहाँ फिर हम लोगों ने छोटा-मोटा किया अपना ब्रेकफास्ट, देन वापस हम अपने रूम के अंदर आए एंड रूम के अंदर से ही एंट्री है आपकी बालकनी की। मेन लाइम लाइट जो इस होटल की है ना, वो यहाँ की बालकनीज हैं। यहाँ से बैठ के आपको क्या व्यू आता है, डायरेक्ट सनलाइट आपके पास आती है। देखो यहाँ पे सनलाइट जो पड़ती है ना वो डायरेक्ट पड़ती है, तो इसलिए आँखें ना आपकी चुंदी आ जाएँगी, मतलब बिल्कुल आपको कुछ नहीं दिखेगा। तो गॉगल्स तो आपको लगाने ही पड़ेंगे 24 आवर्स। यहाँ पे चाहे वो रिक्शे वाला बंदा हो, चाहे वो कितना ही अमीर बंदा हो, यहाँ पे इस मारे में कोई भेदभाव नहीं है, सब गॉगल्स लगा के घूमते हैं, सबका एक अपना स्टाइल स्टेटमेंट है इसके रिगार्डिंग। गाइस धूप ना यहाँ पे शाम तक रहती है, मीन्स सात साढ़े सात बजे तक आपको धूप मिलेगी प्रॉपर, और बट हवा साथ साथ चलती रहती है। गर्मी जरूर लगेगी क्योंकि वो धूप बड़ी तेज होती है, बट ऐसा नहीं है कि आपको ठंड भी लगेगी क्योंकि मौसम यहाँ पे आपको हमेशा बड़ा सीटी मार मौसम मिलता है। आप व्यू देख रहे हो, ऐसा लग रहा है पहाड़ों के ऊपर किसी ने बादलों को रख दिया। हम्म, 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 मैं बता नहीं सकती यार मैं कितनी खुश हुई हूँ, मतलब just because of that view. और यहाँ पे एक सबसे इम्पोर्टेंट चीज जो मुझे मिली है ना, वो मैं आपको अपने Nubra Valley वाले व्लॉग में आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। जो बेस्ट पार्ट है मुझे लगता है, मतलब पूरे Leh Ladakh का ना ट्रिप का, वो मैं ज़रूर आपको दिखाऊँगी। फिर थोड़ा सा यार शाम हो गई, मतलब आई थिंक पाँच साढ़े पाँच बजे, तो सागर ने कुछ अपने लिए ऑर्डर किया था हम लोगों ने, सैंडविच वगैरह, चाय वगैरह, और वो हमने ली। और फिर मैंने इसको थोड़ा सा ना ब्रीदिंग एक्सरसाइज करवाई क्योंकि इसको थोड़ा थोड़ा ना हेडेक स्टार्ट हो गया था, इसको माउंटेन सिकनेस हो रही थी, ब्रीदिंग में इश्यूज आते हैं गाइज यहाँ पे ना। एंड ये है मेरा स्कूल फ्रेंड रेक्सिन, ये आया था मुझसे मिलने के लिए और हमने थोड़ी बहुत बातचीत करी। फिर सागर को हमने रेस्ट करने दिया क्योंकि उसका काफ़ी हेडेक हो रहा था, उसने मेडिसिन भी ली थी और कनेक्शन हमें लेना था एक, मतलब पोस्टपेड कनेक्शन यहाँ पे रिक्वायरमेंट होता है, आपका फ़ोन आते ही बंद हो जाता है। वैसे तो सागर ने अपना दिल्ली से पोस्टपेड कनेक्शन कन्वर्ट करवा दिया था, बट स्टिल यार वो नहीं चल रहा था वहाँ पे, तो आपको सिम लेनी ही पड़ती है। तो हमने सिम ली और उसी के लिए ली थी, एक ही बंदे के लिए, क्योंकि मुझे रिक्वायरमेंट नहीं थी, मेरा फोन तो बंद ही पड़ा था। मैंने अपने आप को ना डिटॉक्सीफाई किया है सोशल लाइफ से, इंटरनेट से, तो मेरा फ़ोन बिल्कुल बंद था, सिर्फ मैं वीडियोस और फोटोज़ लेने के लिए अपने फ़ोन को यूज़ कर रही थी। फिर हम एक कैफ़े गए। गाइस यहाँ पर आके आप ये वाले मोमोज ज़रूर ट्राई करना, मतलब जो आपको ये बैम्बो वाले कैसरोल में मिलते हैं, बहुत ही यम्मी और टेस्टी थे। और यहाँ की ना चटनी भी बड़ी फ्लेवरफुल थी, मतलब ना बहुत ही यम्मी, मतलब आज तक मैंने ऐसी मोमोज की चटनी नहीं खाई।
तो मैं भी इतने कहाँ खा पाऊँगी मैं तो वैसे ही मैं चोर हूँ खाने पीने में भाई।
एंड यार आप एक चीज़ और नोटिस करना, बहुत जूसी, बहुत ही टेंडर, बहुत ही यम्मी से यार मोमोज थे।
मैं खाने पीने में बहुत अच्छी नहीं हूँ। बस मुझे चाहिए सब कुछ खाती पीती ज़्यादा नहीं हूँ। बस बहुत है अभी अपने लिए रख।
मतलब ऐसा experience बड़ा कम मिलता है।
और एड ऑन कर ले।
मैंने मटन मोमोज लिए थे यहाँ पे और सबसे बेस्ट पार्ट ये फ्रेश बनाते हैं।
हाँ वही तो ना दो दो रख ले और उसको बंद कर ले। अपने में निकालना यार मेरे में डाले जा रहा है यार।
खा लेना क्या है। ले ये तू लेगा मोमो खा ले तू ही खाऊँगा मैं।
Guys yummiest momos I think मैंने अपने लाइफ के यहाँ पे खाए, क्योंकि यार सब कुछ फ्रेश था, स्टफिंग फ्रेश थी, मोमोज फ्रेश थे, चटनी फ्रेश थी, बहुत ही जूसी टेंडर थे, बहुत मजा आया। आप भी जरूर इसको ट्राई करना अगर कभी भी Leh Ladakh आओगे। एंड मैं अब आपको मिलवाती हूँ अपने सेकंड फ्रेंड से जिसका नाम है पुनसुक आंगडूज। यार मैं गलत लूँगी तो मारेगा साला मुझे बहुत ज्यादा। अ, वैसे आपने देखा होगा ना थ्री इडियट्स में आता है पुनसुक वांगडू, तो वांगडू वो कह रहे हैं कोई टाइटल नहीं होता है, वो उन्होंने ऐसे ही फनी एलिमेंट डालने के लिए कर दिया है, वो आंगडूज ही होता है। यार मेरी इन दोनों के साथ बहुत अच्छी मेमोरीज हैं स्कूल लाइफ की, क्योंकि नाइन्थ स्टैंडर्ड में जब मैं थी तब ये लोग हॉस्टल में आए थे, मतलब मेरे स्कूल में हॉस्टल हुआ करता था। हम लोग केवीज के बच्चे हैं, मतलब केंद्रीय विद्यालय हक से मतलब वाले जो है ना वो हैं भाई, बहुत प्राउड टू बी केवियंस हैं। और तो मेमोरीज भी बहुत अच्छी हैं। ये लोगों के साथ मेरे ना इमोशनल अटैचमेंट भी बहुत था, तब भी था, आज भी था, और आज भी हम लोग सब एक जैसे हैं और थोड़ा लाइफ में अच्छे बेटरमेंट के लिए आगे बढ़ रहे हैं। तो I am so proud of them and बहुत अच्छा लगा यार, मतलब वो वाइब जब मैंने करी ना, आज भी ये मेरी वैसे ही केयर करते हैं, मेरी छोटी छोटी चीजों पे, मेरे छोटे छोटे जेस्टर्स पे मैं नोटिस कर रही थी कि यार लोग मेरी बहुत केयर करते हैं। अब मिलते हैं अपने एपिसोड नंबर टू में। Bye bye, take care.